अपरिका दोरे से ठीक पहले टीम इंडिया को लगा है तगड़ा जटका रोहित सर्मा प्रैक्टिस मैच के दोरान हुए बुरी तरसी चोतिल क्या रोहित होंगे साउथ अपरिका दोरे से बाहर बताएंगे आज की इस खास वीडियो में आगे लेकिन इससे पहले अगर आप बी रोहित सर्मा को एक विसपोटक बलेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजे साथी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बैल आइकन को आल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें जिससे हमारी अगले आने वाली कोई भी वीडियो की नो कप्तान रोहित सर्मा मुंबई में ट्रेनिंग सेशन के दौरान चोटिल हो गए हैं रोहित सर्मा को ये चोट तब लगी जब थ्रोडाउन स्पेसलिस्ट रागवेंदर की गेंच सिधा उनके हाथों पर जाकर लगी और उन्हें तगरा दर्द हुआ प्रैक्टिस सेशन के दौरान रोहित सर्मा को चोट लगने की खबर साउथ अपरिका के एहम दोरे से पहले उनके फैंस के लिए किसी बूरी खबर से कम नहीं है रोहित सर्मा की ये चोट अब कैसी है इस पर अपडेट का इंतिजार है कुछ ऐसी ही चोट साल 2016 में अजिंके रहने को भी लगी थी जिसमें उनकी अंगुली थ्रोडाउन पर तूट गई थी साउथ अपरिका दोरे पर पहला टेस्ट मैच खेलने में अभी दो हपते का समय बाकी है यानि रोहित की चोट अगर ज्यादा गंभीर नहीं हुई जिसका की अनुमान लगाया जा रहा है तो वो फिट हो सकते है लेकिन अगर वो चोटिल रहे तो फिर उस सूरत में सेंचू साउथ अपरिका दोरे पर तीन टेस्ट मैचो की सिरिज खेलने के बाद भारत को तीन मैचो की वंडे सिरिज भी खेलनी है जिसमें रोहित सर्मा कप्तानी करते हुए दिखाई देगे तो दोस्तो इस पर आप भी दुआ किजिए कि रोहित सर्मा की चोट ज्यादा गंभीर नहो साथी क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें अपना बहुमोल्य समय देने के लिए धन्य बाग कि अबाग के लिसक्क स Mutta Allि को सब्सक्राइए तोस्तों अवाया चेस्टों और खबरे घंयादा आपना बहुमोल्य समय दुछतिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइए